पूरा वोच कीजिए इसको देखी अच्छे समझ ये और इस लेसन को देखने के बाद आप हमारे चैनल पर जाएं वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में तबला लेसन्स फोर बिगनर्स के नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगे उसमें आप लेसन नमबर वन से लेकर जितने भी सारे लेसन्स हैं सभी लेसन्स को वाच जरूर करें और वो सब लेसन्स देखने के बाद आप इस लेसन को दुबारे से देख लीजेगा तो आपको ये आज का लेसन बड़े अच्छे से समझ में आ जाएगा और हमारे चैनल पर और भी कहीं सारे वीडियोज हैं जो आपको प्लिलिस्ट में दिख जाएंगे काफी सारी प्लिलिस्ट हैं वाँ पर तो आप सारी प्लिलिस्ट की वीडियोज देखिए लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेर कीजिए और अगर अभी तक दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्रीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन पर प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन पर आप All पर क्लिक करेंगे तो आपको आने वाले सभी वीडियो के लेसन्स के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएंगे चलिए दोस्तो आज किस लेसन को हम सीखते हैं जैसा कि आप सब जानते हैं ये जो मैं लेसन बना रहा हूँ चार पांचे एक सबसे पहले हम इसमें बजाएंगे धा और मैदान पर धी बोल है अब मैं आपको बताता हूँ कि बेस को कैसे बजाना है बेस में शुरुवात में बेस को हम तोड़ा सा दबा कर बजाएंगे धा को दबाया धी को खोल दिया देखिए धा धी न धा फिर दुबारे से धा को दबाया धा धी न धा पी न पी के साथ हम ये कर का साउंड हलका सा लगाएंगे धा धीना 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 धा धा धीना धा धा धीना धा धा धीना धा एक बार दुबारा से मैं आपको कमी स्पीड में बजागर दिखाता हूँ दोस्तों तो यह दादर अताल का साधरन पैटर्न है जो मैंने शुरुवाती स्टुडेंट्स के लिए बताया है और आप इसका रियाज करें वो कमी स्पीड में करें आप हमारे इस वीडियो को चला कर हमारे साथ भी प्रैक्टिस कर सकते हैं और मुझे पूरी उम्मीद है आपको इमारा आज का लेसन अच्छे तरीके समझ में आ गया होगा प्रैस अच्छे प्लेस लाइक कमेंड शेयर अट सब्सक्राइब थैंक यह सो मुच्छ थैंक्स वर वचिंग जैहिंद बंदे मातरंब झाल झाल